नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel pharma lectures में। आज हम पढ़ेंगे monophasic dosage forms के बारे में। पिछली video में भी monophasic dosage forms की हमने बात करी थी, आप पुरानी वीडियो पर आई बटन पे जाके देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आते हैं nasal drops. They are the liquid preparations intended for instillation into the nostrils with the help of a dropper. ये लिक्विड प्रिपरेशंस होती हैं, इन्हें नॉस्ट्रिल्स में इंस्टिल किया जाता है और नॉस्ट्रिल्स में डाला जाता है with the help of a dropper. एक ड्रॉपर की हेल्प से यूज़ की जाती है एज एंटी माइक्रोबियल एक्शन के लिए और नेसल डीकंजेशन के लिए। एग्जाम्पल्स होते हैं एफिड्राइन Nasal drops और ओट्रिविन। नेक्स्ट आता है enemas. They are the liquid preparation meant for introduction into the rectum for cleaning, therapeutic and diagnostic purposes. ये लिक्विड प्रिपरेशन होती है जिसे इंट्रोड्यूस किया जाता है हमारे रेक्टम में क्लीनिंग पर्पस के लिए और उसके थेराप्यूटिक एक्शन के लिए और डायग्नोसिस के लिए। यूजेस होते हैं enemas के। ये ट्रीट करने में हेल्प करता है कॉन्स्टिपेशन को, ये सॉफ्ट करता है फीकल मैटर को भी, और इंटेस्टाइन में जो पैरासाइट्स होते हैं उन्हें किल करता है। इन्फ्लामेशन से हमें छुटकारा दिलाता है और मेडिकेशंस को हमारी बॉडी तक पहुंचाने में भी ये enemas हेल्पफुल होते हैं। नेक्स्ट हैं टाइप्स। टाइप्स क्या क्या होते हैं enemas के। पहला है इवाकुएशन एनिमा, जिसका एग्जांपल होता है ऑलिव ऑयल एनिमा। दूसरा है रिटेंशियल एनिमा, जिसका एग्जांपल होता है बेरियम एनिमा। नेक्स्ट आता है syrups. Aqueous solutions of 60 to 85% sucrose with or without flavouring agents and medicinal substances. Syrups aqueous solution होते हैं जिसमें 60 से 85%, 60 से 85% तक सुक्रोज होता है और उसके अंदर फ्लेवरिंग एजेंट्स और मेडिसिनल सब्सटेंसेस हो भी सकती हैं, नहीं भी हो सकती। एग्जाम्पल होता है syrups का। पहले मेडिकेटेड syrups, जिनके एग्जाम्पल होते हैं कोडिन फॉस्फेट सिरप। नेक्स्ट है नॉन मेडिकेटेड syrups, जिसका एग्जाम्पल है चेरी सिरप, ऑरेंज सिरप और सिंपल सिरप। नेक्स्ट है elixirs. जो elixirs होते हैं ये clear aromatic hydro alcoholic solutions होते हैं जिन्हें यूज किया जाता है ओरली और ये कलर्ड होते हैं।
इंग्रेडिएंट्स क्या क्या होते हैं elixirs के? पैरासीटामोल होता है, इथेनॉल होता है, propylene glycol, chloroform spirit, invert syrup, amaranth और ग्लिसरॉल। एग्जाम्पल होता है elixirs का डेक्सामीथासोन एलिक्सर। नेक्स्ट आते हैं liniments. They are liquid और semi liquid preparations meant for application to the skin. जो liniments होते हैं ये लिक्विड और सेमी लिक्विड प्रिपरेशंस होती हैं जिन्हें अप्लाई किया जाता है डायरेक्टली हमारी आउटर स्किन पे। जो liniments होते हैं इन्हें अप्लाई किया जाता है हमारी बॉडी पे फ्रिक्शन के साथ और रबिंग के साथ। जो liniments होते हैं उन्हें एक्सटर्नली यूज़ किया जाता है और उन्हें ब्रोकन स्किन पे नहीं लगाया जाता क्योंकि वो और ज़्यादा इरिटेशन कॉज करते हैं। Liniments are intended for external application and should not be applied on broken skin. Liniments का एग्जाम्पल होता है कैम्फर लिनिमेंट। नेक्स्ट आता है lotions. They are the liquid preparations meant for external application without friction. They are applied directly to the skin with some absorbent material like cotton. जो lotions होते हैं वो भी लिक्विड प्रिपरेशंस होते हैं, उन्हें एक्सटर्नली एप्लीकेशन होती है इनकी, इन्हें जो हमारी एक्सटर्नल स्किन है उस पर अप्लाई किया जाता है, फ्रिक्शन के साथ नहीं। जैसे कि liniments में फ्रिक्शन के साथ अप्लाई करते थे, यहाँ पे फ्रिक्शन के साथ अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। यहाँ पे डायरेक्टली एक एब्जॉर्बेंट मटेरियल, कोई भी कॉटन ले लो, उसकी हेल्प से हमारी बॉडी पे अप्लाई कर दिया जाता है। नेक्स्ट है लोशन जो होते हैं उनमें एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स होते हैं, प्रिजर्वेटिव्स होते हैं और कुछ एक्सीपिएंट्स होते हैं जैसे कि स्टेबलाइजर्स। यूजेस होते हैं lotions के, एक मॉइस्चराइज़र की तरह भी काम करता है, ये प्रिवेंट करता है रफ और इची स्किन, और माइनर स्किन इरिटेशंस में भी हम इसे यूज़ कर सकते हैं। लोशन का एग्जाम्पल होता है सैलिसाइलिक एसिड लोशन। तो दोस्तों इस video में बस इतना ही। अगर video पसंद आई हो तो video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।